हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जितनी भी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, भले ही वो ऑर्गेनिक के सारे चैप्टर्स की फिजिकल प्रॉपर्टी मैंने एक साथ ले ली है, पूरी ऑर्गेनिक की, ठीक है। जितने भी चैप्टर हैं, भले ही हाइड्रोकार्बन वाला हो, भले ही एल्किल हैलाइड हो, भले ही अल्कोहल ईथर वाला चैप्टर हो, भले ही आपका एल्डिहाइड कीटोन वाला चैप्टर हो, भले ही आपका एमीन वाला चैप्टर हो, सभी की फिजिकल प्रॉपर्टी मैंने एक साथ ले ली है ताकि आपको एक साथ समझ में आ जाए। फिजिकल प्रॉपर्टी में दो चीज़ें आपसे पूछेगा मोस्टली। एक तो आपसे पूछेगा मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, यानी कि टेम्परेचर के बारे में, और दूसरा पूछेगा सॉल्युबिलिटी के बारे में। कंसेप्ट पूरी केमिस्ट्री में एक ही चलेगा, मेल्ट टेम्परेचर के बारे में भी, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट के बारे में भी एक ही कंसेप्ट चलेगा, और जो सॉल्युबिलिटी है उसके बारे में भी एक ही कंसेप्ट चलेगा। दो फिजिकल प्रॉपर्टी है, इनको अपन डिटेल में पढ़ने वाले हैं जो एनसीईआरटी में दिया है उसके अकॉर्डिंग। देखो सॉल्युबिलिटी के बारे में तो आपने एक चीज़ तो पढ़ी होगी सॉल्यूशन चैप्टर में कि लाइक डिजॉल्व्स लाइक, बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं अपन यही, लाइक डिजॉल्व्स लाइक मतलब समान समान को घोलता है। तो सीधी सी बात है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होंगे किसमें सॉल्वेंट होंगे? देखो दो दो चीज़ें होती है, एक होते हैं आयनिक कंपाउंड और एक होते हैं कोवेलेंट कंपाउंड। आयनिक कंपाउंड जो होते हैं ना वो वाटर में सॉल्वेंट होते हैं, और जो कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल होते हैं। एक कंसेप्ट तो ये है जो अपन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी पढ़े थे, ठीक है। दूसरा कंसेप्ट ये है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होती है वो सॉल्युबिलिटी को बढ़ाती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी उसके प्रोपोर्शनल है, ठीक है। जो पानी, अब यहाँ पर अपन सॉल्युबिलिटी जो पढ़ेंगे ना वो पानी के साथ में पढ़ेंगे। हालाँकि मैंने ये बोला कोवेलेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड में सॉल्युबल होते हैं, ये इनऑर्गेनिक का कंसेप्ट था, लेकिन अपन यहाँ सबको पानी में सॉल्युबल करने की बातें करेंगे तो पानी में सॉल्युबल लेस सॉल्युबल होंगे, सीधी सी बात है, और लेस सॉल्युबल होंगे बट जैसे जैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनेगी वैसे वैसे सॉल्युबिलिटी बढ़ती है। जैसे अल्कोहल, अल्कोहल आपको पता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, और ये कॉमन सा बात है, हर किसी को पता है। अल्कोहल मतलब कि शराब, मदिरा, और शराब आपको पता है कि पानी में घुल जाती है, लोग पानी पैक बनाने के लिए उसमें पानी डालते हैं, तो अल्कोहल में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है तो वो आसानी से डिजॉल्व हो जाता है। दूसरा अपन बात करते हैं, दूसरी चीज़ मैं समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। दूसरा एल्केन की बात कर रहे हैं। एल्केन का एग्जाम्पल होते हैं जितने भी पेट्रोलियम होते हैं। पेट्रोलियम क्या है? हाइड्रोकार्बन है। और केरोसिन ऑयल क्या है? केरोसिन हो गया, ये सब क्या है? हाइड्रोकार्बन है। क्या ये पानी के साथ सॉल्युबल हैं? बिल्कुल।
बहुत कम सॉल्युबल है, या फिर ऐसे बोल दो अनसॉल्युबल है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते ही नहीं है। रीजन क्या है? नो एच बॉन्डिंग। तो सॉल्युबिलिटी के लिए एक ही बात अपन बात करेंगे, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो बनाएगा वो पानी के साथ सॉल्युबल होगा। तो ये जो हाइड्रोकार्बन है वो उसके एग्जाम्पल मैंने आपको, मैंने हाइड्रोकार्बन बोला, अगर हाइड्रोकार्बन आप माइंड में चलोगे ना तो हो सकता है कभी कंफ्यूज हो जाओ, लेकिन हाइड्रोकार्बन के एग्जाम्पल्स याद रख लो ना, पेट्रोलियम और केरोसिन, ठीक है। और इनको आपने कभी पेट्रोलियम को पानी में सॉल्युबल होते देखा है कभी? केरोसिन को पानी में देखा कभी? ठीक है, तो नहीं होता सॉल्युबल। जबकि अल्कोहल की बात करोगे आप, अल्कोहल क्या करता है? हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, तो ये पानी में सॉल्युबल होगा, सॉल्युबल होगा। अगर मैं एल्डिहाइड, इसकी एल्किल हैलाइड की बात करूं तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं बनाता है, तो ये सॉल्युबल नहीं होगा या बहुत ही लीस्ट सॉल्युबल होगा, ठीक है। उसके बाद में अल्कोहल, फिनॉल, ईथर, तो ये एक ही बात है, सब हाइड्रोजन, फिनॉल या फिर ईथर, ये सब लोग हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं, तो ये थोड़े थोड़े सॉल्युबल होते जाएंगे, ठीक है। एमीन में भी यही होगा। तो सॉल्युबिलिटी में एक ही कंसेप्ट याद रखो, ये वाला, ये कंसेप्ट आप भूल जाओ, इसका कोई यहाँ नहीं है, ये इनऑर्गेनिक का कंसेप्ट है, यहाँ काम नहीं आएगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है, पहली बात ये। दूसरी बात ऐसा होता है कि ब्रांचिंग, ब्रांचिंग का मतलब है हाइड्रोकार्बन का चैन, हाइड्रोकार्बन की लंबी लंबी चैन। अभी आपको मैं एक कंसेप्ट सिखाता हूँ, आपने वो पढ़ा होगा साबुन वाला, साबुन का ऐसा मॉलिक्यूल पढ़ा था, इसके पीछे एक हाइड्रो, ऐसी इसकी टेल थी हाइड्रोकार्बन की, याद करो साबुन के बारे में पढ़ा था आपने, हाइड्रोकार्बन की टेल थी। हाइड्रोकार्बन की जो चैन होती है ना वो होती है हाइड्रोफोबिक, मतलब पानी से दूर भागने वाली। तो मतलब ये हो गया कि जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी चैन की लेंथ बढ़ेगी, ब्रांचिंग बोल दूं या फिर इसको बोल देता हूँ मैं चैन की लेंथ, ये इसको यहाँ से हटा करके इधर ले आते हैं, ओके, या फिर इसको ऐसे लिख देते हैं चैन की लेंथ, चैन लेंथ मतलब कि जितने लंबे कार्बन होते जाएंगे, ये हाइड्रोकार्बन की चैन है, ये टेल बढ़ती जाएगी तो क्या होगा, सॉल्युबिलिटी कम होती जाएगी। समझ में आया बात आपको? यही कंसेप्ट है। तो सॉल्युबिलिटी के बारे में पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक ही कंसेप्ट आपको काम में लेना है। क्या कंसेप्ट है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा है तो वो सॉल्युबल होगा पानी में, हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना रहा है तो वो सॉल्युबल नहीं होगा या बहुत कम सॉल्युबल होगा। लेकिन अगर हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, दो आपको दो अल्कोहल दे दिए, उन दोनों अल्कोहल में कंपेयर करना है, तो जिसके पास हाइड्रोकार्बन की चेन कम होगी वो ज़्यादा सोलेबल होगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोकार्बन की जो टेल होती है वो हाइड्रोफोबिक होती है। जैसे मैं आपको बता दूं, दो आपको पता एग्जांपल देता हूँ, एक है C S three O H और एक है C S three C S two O H. इन दोनों में से ज़्यादा सोलेबल कौन सा होगा? ये क्वेश्चन ऐसे मान लो कि ये क्वेश्चन ही है, ठीक है। तो आप बोलोगे भैया ये वाला ज़्यादा सोलेबल होगा, क्यों? क्योंकि इसमें एक कार्बन की चैन है, वन कार्बन चैन है, और इसमें टू कार्बन की चैन है। चैन क्योंकि दोनों अल्कोहल है तो दोनों हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएंगे, लेकिन इसमें चैन लंबी है। चैन लंबी है मतलब कि चैन, हाइड्रोकार्बन का चैन का मतलब है वो आपके साबुन वाली चैन जो कि हाइड्रोफोबिक होती है। फोबिक होती है मतलब कि जितनी बड़ी चैन होगी सॉल्युबिलिटी उतनी कम होती जाएगी। तो ये सॉल्युबिलिटी का अगर इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से लगा लोगे। ओके, आगे आप क्वेश्चन भी करेंगे अपन लोग तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो, तो सॉल्युबिलिटी के बारे में यही कंसेप्ट था, सारी चीज़ें इसी पे होगी, एनसीईआरटी की पूरी थ्योरी पढ़ लेंगे। अब अपन आते हैं मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट पे, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, अब अपन यहाँ लिखते हैं मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में। Melting point and boiling point, इसके लिए आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। एक तो वही चैन, देखो ब्रांचिंग बढ़ेगी, अगर ब्रांचिंग बढ़ती, ब्रांचिंग बढ़ने का मतलब है, देखो पहले ये, ये क्या था, एकदम सीधी थी, उसके बाद क्या हुआ, उसमें एक ब्रांच आ गई है, उसके बाद में क्या हुआ, दो ब्रांचें आ गई, तो अपने क्या बोला, ब्रांचिंग। जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी वैसे वैसे मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होंगे। क्या रीज़न है वो बात अपन बाद में अभी पढ़ेंगे, बट अभी आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा तो क्या होगा, सॉरी ब्रांचिंग बढ़ेगी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होते जाएंगे। इसका रीज़न होता है कि सरफेस एरिया कम होना। क्या होता है इसका रीज़न होता है सरफेस एरिया। ओके, डिटेल में भी, डिटेल में भी अपन बात करेंगे, लेकिन अभी आपको एक ही पॉइंट याद रखना है, ब्रांचिंग बढ़ी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे मॉलिक्यूलर वेट की, ठीक है। सबसे पहले होगा मॉलिक्यूलर वेट, पहला काम होगा मॉलिक्यूलर वेट। पहला काम, पहला स्टेप देखना मॉलिक्यूलर वेट, जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा उसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। सीधी सी बात है, म-, अगर, अ, मेल्टिंग मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा है इसका मतलब क्या हुआ, पहले पॉइंट आप मॉलिकुलर वेट ही देखोगे। अगर मॉलिकुलर वेट ज़्यादा है तो सबसे बड़ी बात है कंपाउंड बड़ा है, और बड़े कंपाउंड को जलाने में गलाने में ज़्यादा एनर्जी लगेगी, ज़्यादा टेम्परेचर लगेगा, ठीक है। अगर मॉलिकुलर वेट इक्वल आता है, ये पॉइंट कब लगाना दूसरा, जब मॉलिकुलर वेट इक्वल हो, मॉलिकुलर वेट इक्वल हो तो तभी ये पॉइंट लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखोगे मॉलिकुलर वेट, मॉलिकुलर वेट के बाद में आप देखोगे ब्रांचिंग, ब्रांचिंग बढ़ रही है तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। तीसरा और लास्ट पॉइंट जो आपको देखना है वो देखना आपको एक फिक्स ऑर्डर लिखा देता हूँ आपको। सबसे पहला होता है अल्कोहल, उसके बाद आपके पास में आता है ईथर, और ईथर के बाद में आता है एल्डिहाइड। यस, सबसे पहले आएगा अल्कोहल, ठीक है। ये फिक्स ऑर्डर मैंने आप देख लिया पीछे एनसीईआरटी से ही। पहले सबसे आगे आएगा अल्कोहल, फिर आएगा एल्डिहाइड, फिर आएगा ईथर, और फिर आएगा आपके पास में हाइड्रोकार्बन यानी कि आर एच। ये तीन पॉइंट आपको मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट में याद रखने हैं, आपकी पूरी केमिस्ट्री की दिक्कत सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले क्या देखोगे, मॉलिक्यूलर वेट देखोगे। मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। दूसरा ब्रांचिंग, ब्रांचिंग बढ़ेगी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होंगे। और तीसरा, ये आपको एक सीक्वेंस याद रखनी है, ओके। अब अपन आते हैं एनसीईआरटी में, ठीक है। तो देखो पहले इनमें ये वाला क्वेश्चन जो है ना, ये एग्जाम में आ भी चुका है। कौन सा, यही वाला। ये दो, ये दो आपको इन दोनों को पहले आपस में कंपेयर करना है, वन और टू में कंपेयर करना है। ऐसे मान लो ये क्वेश्चन है, वन और टू के मॉलिक्यूलर वेट में कंपेयर करना है। एक दो तीन चार कार्बन है इसमें, इसमें भी कितने, एक दो तीन चार कार्बन है, मतलब कार्बन सेम है, मतलब मॉलिक्यूलर वेट सेम है। और जब मॉलिक्यूलर वेट सेम होता तो अपन किस पे जाते हैं, ब्रांचिंग पे। इसमें अगर आप देखोगे फर्स्ट वाले में तो ब्रांचिंग कितनी है, कोई ब्रांचिंग नहीं है। दूसरे में देखोगे तो इसमें एक ब्रांचिंग दिखेगी आपको। तो आपको पता है ब्रांचिंग बढ़ेगी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। तो वन और टू में देखोगे तो किसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, बॉइलिंग पॉइंट किसका, बॉइलिंग पॉइंट पूछा है तो टू का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। इसका टू सेवेंटी थ्री है और इसका नीचे वाले का कितना दिया है, टू सिक्सटी वन। आपको याद नहीं रखना है ये मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट, बस इतना याद रखना है किसका ज़्यादा होगा, वो भी याद नहीं रखना है। कंसेप्ट सीख लिया आपने। क्या देखा आपने, सबसे पहले देखा कि कार्बन का नंबर सेम था, मतलब मॉलिक्यूलर वेट सेम है। जब मॉलिक्यूलर वेट सेम था तो आपने देखा ब्रांचिंग, जिसकी ब्रांचिंग ज़्यादा उसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम। चलो अब उसके बाद में थ्री फोर फाइव इनमें आपस में कंपेयर करना है आपको, ठीक है। तो अगर आप इसका कंपेयर करोगे इसमें क्या है, इसमें आप देखोगे एकदम सीधी चैन है, है बिल्कुल ओके।
दिख गई आपको, एक सीधी चैन दिखी। और यहाँ पे पहले आप कार्बन, पहले सबसे पहले क्या देखोगे, मॉलिक्यूलर वेट, इसमें पाँच कार्बन, नीचे वाले में भी पाँच कार्बन, उसके नीचे वाले में भी पाँच कार्बन, बिल्कुल। फिर आप देखोगे ब्रांचिंग, मॉलिक्यूलर वेट सेम आ गया, तो इसमें कोई ब्रांच नहीं है, इसमें एक ब्रांच है, इसमें दो ब्रांच है। तो जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी molecular weight, sorry melting point boiling point कम होते जाएंगे, फोर और फिर फाइव। ये ऑर्डर आएगा कि नहीं आएगा? तीन सौ नौ, तीन सौ एक और दो सौ बयासी। डिक्रीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्यों हो रहा है? क्योंकि इनका मॉलिक्यूलर वेट सेम था, तो अपन गए ब्रांचिंग पे, तो ब्रांचिंग आपकी बढ़ी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम हो गए। ओके, ये इसी का, ये इसी को एक्सप्लेन कर रहा है कि हाँ इनके मॉल सबके इनके वन टू थ्री फोर के मॉलिक्यूलर वेट बराबर हैं और मॉलिक्यूलर वेट बराबर हैं, तो फिर आप देखोगे ये बोलेगा मॉलिक्यूलर वेट बराबर है, तो आप देखोगे कि ब्रांचिंग है तो ब्रांचिंग बढ़ेगी, तो फिर ये होगा। उसके बाद अपन अपन आते हैं एल्किल हैलाइड में। अब देखो एल्किल हैलाइड में एक तो ये ऑर्डर आता है, ये ऑर्डर तो बहुत आसान है मॉलिक्यूलर वेट का ही। अब देखो मैं बताता हूँ आपको, R I, R B R, R C L और आर एफ, इनमें अगर आपको मॉलिक्यूलर ऑर्डर बताना हो तो अब देखो, अब इसमें इन सब में देखो आर तो कॉमन आ गया, सब में आ गया कॉमन। अब बाकी देखो आयोडीन का मॉलिक्यूलर वेट ब्रोमीन से ज़्यादा होगा क्लोरीन से, तो मॉलिक्यूलर वेट जैसे जैसे बढ़ेगा मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होंगे, तो ये तो आसान है। अगर देखो इसने बोले सी एच थ्री के तीनों बना रखे हैं, सी एच थ्री के तीनों मतलब C S three I, C S three B R और C S three C L और सी एच थ्री एफ, अगर ये होंगे तो ऑर्डर क्या आएगा? यही ऑर्डर आएगा मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग, आएगा कि नहीं आएगा? पहला पॉइंट यही होता है कि मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंग आप आंसर करोगे। अगर मॉलिक्यूलर वेट इक्वल आए तो अगर उसके बाद में दो कार्बन वाला लोगे तो भी यही ऑर्डर आएगा। दो कार्बन को मैं लिख दूँ C S three C C S two iodine, C S three C S two bromine और C S three C S two chlorine और भले फ्लोरीन हो, ऑर्डर तो यही आएगा क्योंकि C S three C S two तो कॉमन है, तो बाकी आयोडीन का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है ब्रोमीन से, फिर क्लोरीन का और कम होता है, तो यही ऑर्डर आता है। ठीक है, तो ये आपका फिक्स हो गया। दूसरा, अब अब पहली बात तो ये तो मॉलिक्यूलर वेट से क्वेश्चन हो गया, ये वाले तो हो गए। अब इसमें देखोगे अगर आप एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, सब में चार चार कार्बन है और ब्रोमीन है, मतलब कि इनमें मॉलिक्यूलर वेट सेम है, मॉलिक्यूलर वेट सेम है। अब आप क्या करोगे, ऊपर वाले क्वेश्चंस में मॉलिक्यूलर वेट सेम नहीं था, आयोडीन था, इसमें ब्रोमीन था, तो आयोडीन का मॉलिक्यूलर वेट बड़ा होता है, यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट सेम है। अगर मॉलिक्यूलर वेट इसमें सेम है, एक क्वेश्चन बना दो इसको क्वेश्चन, क्योंकि आ सकता है एग्जाम में डायरेक्ट। तो आप क्या देखोगे ब्रांचिंग में, इसमें क्या है, सीधी चैन है, इसमें एक ब्रांच हो गई, इसमें दो ब्रांचें हो गई, एक ऊपर एक नीचे।
तो आप अब क्या देखोगे, ब्रांचिंग देखोगे। जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी molecular weight, sorry melting point, boiling point कम होते जाएंगे। इसका 375 था, इसका 364 हुआ, इसका 346 हो गया। हुआ कि नहीं हुआ ये ऑर्डर? थ्योरी में मत ज़्यादा मत जाओ, एक बार फटाफट पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको ये ऑर्डर अब आपको समझ में आ ही गया होगा कि कुछ नहीं देखना भैया, सबसे पहले मॉलिक्यूलर वेट देखेंगे, मॉलिक्यूलर वेट अगर सेम आ जाता है उस कंडीशन में अपन देख लेंगे ब्रांचिंग, ब्रांचिंग बढ़ रही है तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होते जाएंगे, सीधा सा कंसेप्ट है। अब एक ये चीज़ है, ठीक है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका ये है ना डाटा बेस्ड है, मतलब कि फिक्स डाटा बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना पड़ेगा। मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या आएगा, ये डाइक्लोरोबेंजीन है, ठीक है। अगर आप बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर देखोगे तो सबसे ज़्यादा होगा ऑर्थो का, ठीक है, फिर किसका आएगा, फिर आएगा पैरा का, फिर किसका आएगा, मेटा का। तो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर आएगा O P M, O P M. अब कैसे याद रखेंगे, देखो ओपिया, ओपिया को क्या बोल सकते हैं, बी फॉर बलमा, बलमा क्या हो गया, ओपिया, और ओपिया से आप याद रखते ओपीएम, बस बलमा, बलमा मतलब ओपिया, ओपिया मतलब ओपियम, हो गया। चलो ये तो एक फिक्स हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना बहुत हार्ड होता है, लेकिन मैंने आपके लिए ट्रिक बना ली। बलमा, बलमा मतलब ओपिया, ओपिया मतलब ओपीएम, हो गया याद ऐसे। चलो अब अपन इसके मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो मेल्टिंग पॉइंट में सबसे पहले कौन आएगा, सबसे पहले आएगा पैरा वाला, ठीक है, ओके, पैरा वाला आ गया। उसके बाद आएगा आपके पास में ऑर्थो वाला, उसके बाद वाले मेटा वाला, यानी कि मेटा तो सब में पीछे ही पीछे आएगा। तो आप याद रख लेना कि बलमा, बलमा मतलब ओपियम और मेटा दोनों में पीछे आएगा, तो इसमें इस, इन दोनों में ऑर्थो और पैरा में आपस में एक्सचेंज कर लो। पैरा अब की बार क्या करो, पैरा को आगे कर दो, ओके, हो जाएगा याद। ये एक फिक्स ऑर्डर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। बाकी डेंसिटी का ऑर्डर कभी पूछेगा नहीं आपसे, और डेंसिटी सीधी सी बात है, डेंसिटी जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता है, डेंसिटी क्या होता है, mass upon molecular mass, sorry mass upon volume. तो डेंसिटी, अ, क्या होगा, मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा तो डेंसिटी बढ़ेगी। बस इतना याद रख लो, आपका आंसर हो जाएगा। रही बात सॉल्युबिलिटी की, तो सॉल्युबिलिटी के मैं के बारे में यहाँ आप पढ़ो ना पढ़ो एक ही बात है। मैंने जो आपको कंसेप्ट समझाया था सॉल्युबिलिटी के बारे में कि लाइक डिसॉल्व लाइक, जो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा वो सॉल्युबल होगा। दूसरी बात, अगर आपको दो एक ही टाइप के दो कंपाउंड में आप कंपेयर करने को बोल रहे हैं तो आप बोलोगे कि जिसमें हाइड्रोकार्बन की चैन बड़ी होगी, मतलब वो पूंछ है, वो पूंछ डरावनी है, पानी से डरती है, तो जिसमें हाइड्रोकार्बन की चैन बड़ी होगी वो लेस्ट या लीस्ट या कम सॉल्युबल होगी।
चलो एक क्वेश्चन है अपने पास में, इंक्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में लिखना है इनको। पहला है ब्रोमोमीथेन। ब्रोमोमीथेन का मतलब क्या होगा? C H three B R, ठीक है। अगला है ब्रोमोफॉर्म। ब्रोमोफॉर्म का मतलब होता है C H B R three. हालांकि अपने ब्रोमोफॉर्म के बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं। उसके बाद अगला है क्लोरोमीथेन। क्लोरोमीथेन का क्या होगा? C H three C L होगा। उसके बाद में अगला है ड्राई, अगला क्या है? डाई ब्रोमो इथेन। इथेन मतलब दो carbon, C H two C H two, और डाई ब्रोमो मतलब दो बार ब्रोमो है। स्ट्रक्चर बनाने में आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आपको क्या करना है, अब आप इनके मॉलिक्यूलर वेट के बाद सबसे पहले, अब यहाँ पे आपको बॉइलिंग पॉइंट के बारे में पूछ रहा है, तो अब सबसे पहले आप क्या करोगे, आप करोगे मॉलिक्यूलर वेट की बात। देखो हाइड्रोजन को तो छोड़ दो, कोई मतलब नहीं हाइड्रोजन का, तो कार्बन का कितना होता है बारह, और ब्रोमीन का होता है करीब मॉलिक्यूलर वेट, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कुछ भी, ब्रोमीन का कितना होगा मॉलिक्यूलर वेट, अस्सी के आसपास होता है, ठीक है। मैं गूगल कर लेता हूँ, एकदम एग्जैक्ट बता देता हूँ आपको, ठीक है। अस्सी होता है बिल्कुल, मैंने सही आंसर एग्जाम्पल लगा था। तो इसका बारह और इसका अस्सी, इसका कितना होगा बारह प्लस ब्रोमीन तीन है, तो अस्सी प्लस अस्सी प्लस अस्सी, इसका कितना होगा क्लोरीन का पैंतीस होता है, तो बारह प्लस पैंतीस, इसका कितना होगा बारह प्लस बारह प्लस अस्सी प्लस अस्सी, तो इसका तो हो गया करीब नब्बे राउंड फिगर में, इसका हो गया आठ या चौबीस दो सौ पचास राउंड फिगर में, इसका हो गया राउंड फिगर में पचास, और इसका हो गया राउंड फिगर में दस दस बीस और आठ दूनी सोलह, सोलह एक सौ अस्सी, नब्बे हैं, दो सौ पचास हैं, पचास हैं और एक सौ अस्सी है। आपको पता है जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होगा उसका सीधी सी बात है उसका क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। तो सबसे पहले कौन आएगा, C H three C H B R three bromoform. उसके बाद में कौन आएगा, उसके बाद में आएगा dibromomethane, C H two C H two और दो ब्रो-, दो ब्रोमीन। उसके बाद, उसके बाद आएगा C H three B R, उसके बाद C H three C L. वैसे इतनी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं थी, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बोला है, सीधी सी बात है। इसमें एक ब्रोमीन है, फिर तीन ब्रोमीन है, अगले में दो ब्रोमीन है, तो तीन ब्रोमीन होंगे तो उसका मॉलिक्यूलर वेट सीधी सी बात है ज़्यादा होगा, होगा कि नहीं होगा। फिर दो ब्रोमीन वाला, फिर एक ब्रोमीन वाला, फिर क्रोम क्लोरीन और ब्रोमीन को अगर कंपेयर करोगे तो ब्रोमीन का मॉलिक्यूलर वेट क्लोरीन से ज़्यादा होता है। तो इतना आपको लिखने की ज़रूरत नहीं थी, मैंने आपको डाटा बेस्ड ऐसे ही समझाया था। बाकी आप सीधा देख सकते हो, तीन ब्रोमीन है यहाँ, यहाँ दो ब्रोमीन है, यहाँ एक ब्रोमीन है। तो पहले तीन वाला, फिर दो वाला, फिर एक वाला, फिर ब्रोमीन और क्लोरीन में कंपेयर करोगे तो ब्रोमीन ज़्यादा होगा। समझ में आई बात आपको? हो गया क्वेश्चन? ओके, नीचे वाला क्वेश्चन अब करते हैं अपन, इसको पहले ऊपर खिसका देते हैं। ओके, अपन इसको करते हैं। अगला क्या है, one chloropropane. One chloropropane, chloro मतलब तीन कार्बन, तीन कार्बन और इस पर क्लोरीन, हाइड्रोजन लगाने का कोई मतलब नहीं। अगला है आइसोप्रोपाइल क्लोराइड, आइसो मतलब टी बनाना है और तीन कार्बन और ये क्लोरो। अगला है वन क्लोरोब्यूटेन, ठीक है, चार कार्बन बनाने हैं और ये क्लोरीन लगाना है। अब इसमें सीधी सी बात है, पहले आप क्या देखोगे, इसमें तीन कार्बन है और एक, एक क्लोरीन सब में कॉमन है। इसमें देखोगे तीन कार्बन है, इसमें तीन कार्बन है, इसमें चार कार्बन है, तो जिसका का-, जिसमें चार कार्बन है उसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होगा, तो थर्ड वाला सबसे आगे आ गया। उसके बाद ये दोनों हो गए, इन दोनों में क्या हो गया, देखो इनका मॉल, इसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा था, इसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा था और इन दोनों का मॉलिक्यूलर वेट बराबर है। जब मॉलिक्यूलर वेट बराबर होगा तो आप क्या देखोगे, ब्रांचिंग देखोगे। ब्रांचिंग किस में है, दूसरे वाले में ब्रांचिंग है, तो ब्रांचिंग बढ़ेगी तो molecular weight, melting point, boiling point कम होते जाएँगे। समझ में आई बात आपको? एक बार इस क्वेश्चन को खुद से प्रैक्टिस कीजिए। चलिए उसके बाद में ये बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बोलता है, अल्कोहल फिनॉल वाला चैप्टर आ गया आपके पास में, ठीक है। पसीना बहुत आ रहा है और स्किन पे लग गया है पानी पानी सा, तो काम नहीं कर रही है। ओके, अब करेगी काम। चलिए अगला है, क्या बोलता है, the boiling point of alcohol and phenols increase in the number of carbon atoms in alcohol. बोलता है कार्बन का एटम का नंबर बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि कार्बन का नंबर बढ़ेगा तो मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा, मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा तो वंडरवॉल फोर्सेस बढ़ेंगे, ठीक है, तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेंगे। अगला बोलता है boiling point decreases with increasing branching. ये बात भी अपन बोल चुके हैं कि ब्रांचिंग बढ़ती है तो मॉलिक्यूलर वेट, इसे मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, तो ये बात तो अपन पहले ही पढ़ चुके हैं, ये कंसेप्ट पहले ही ऊपर आपको लिखा दिया था, ठीक है। और अल्कोहल और फिनॉल में से अगर आपको कंपेयर करने को बोला जाए तो फिनॉल का ज़्यादा होगा, ठीक है।
उसके बाद ये भी कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये आपको दे रखा है, ये क्या है, अल्कोहल है। मॉलिक्यूलर वेट इनका दे रखा है कितना, 46, 46, 44, मतलब कि मॉलिक्यूलर वेट सबका सेम है। अब बोलोगे ये 46 और 44 है, नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब इथेनॉल है, ये ईथर है, ये अल्केन है, तो आपको फिक्स ऑर्डर लगा रखा है, लिखा रखा है ऑर्डर, नहीं लिखा रखा है, लिखा रखा है ना। सबसे पहले अल्कोहल आएगा, उसके बाद एल्डिहाइड आएगा, उसके बाद ईथर आएगा, फिर हाइड्रोकार्बन आएगा। फिक्स ऑर्डर है अगर मॉलिक्यूलर वेट सेम है तो। लिखा था। सॉल्युबिलिटी के बारे में बोल चुका मैं पहले भी कि सॉल्युबिलिटी पानी के साथ सॉल्युबल होते हैं अल्कोहल। रीजन क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और ये डायग्राम आपको पता होना चाहिए, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, अल्कोहल कितने हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, अल्कोहल तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। एक तो इसका हाइड्रोजन बॉन्ड, जो हाइड्रोजन है ना वो पानी के साथ बनाता है, और दो बनाते हैं इनके लॉन पेयर, तीन बनेंगे ऑक्सीजन के ऊपर में। इस जो ये होता है ना ऑक्सीजन और अल्कोहल वाला, तो इसके ऊपर में दो लॉन पेयर होते हैं। तो ये जो लॉन पेयर है ना, एक हाइड्रोजन बॉन्ड तो बनाएगा ये वाला लॉन पेयर, एक ये बनाएगा और एक ये बनाएगा, तो वन टू थ्री, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं। ये सॉल्ट एग्जाम्पल है, आप खुद कर लेना, बहुत आसान है, ठीक है। उसके बाद में आता है ये एल्डिहाइड और कीटोन, ईथर वाला, एल्डिहाइड कीटोन वाला। तो इसमें भी आप, आपको दे रखा है, ये टेबल जो दे रखी है ना, देखो बाकी वाली बातें तो सारी बहुत कॉमन है, बहुत आसान है। Methanol is gas at room temperature, methanol gas होती है। Ethanol is volatile liquid, methanol क्या है, गैस है। इथेनॉल क्या है, लिक्विड है। और बाकी वाले जो होते हैं ना वो सब आगे सॉलिड होते जाते हैं। और मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहा है, मॉलिक्यूलर मास के बारे में। देखो इसका मॉलिक्यूलर मास सबका ऑलमोस्ट इक्वल है, है इक्वल कि नहीं है, बिल्कुल। उसके बाद अब इनका ऑर्डर लगाना है। ऑर्डर लगाओगे सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले आएगा अल्कोहल। अब मैं इनको बोलता हूँ ए बी सी डी और ई। तो सबसे पहले कौन आएगा, सबसे पहले आएगा अल्कोहल। इसको देखो अल्कोहल कौन है इसमें से, ये ई वाला। तो सबसे पहले कौन आ गया, ई वाला। इस टेबल से ऑर्डर बना करके क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है, बात याद रखना। तो सबसे पह-, सबसे आगे कौन आ गया, ई वाला। उसके बाद कौन आता है, उसके बाद आता है कीटोन। एल्डिहाइड और कीटोन में से कीटोन पहले आता है, तो पहले आएगा डी वाला, फिर सी वाला, उसके बाद ईथर आएगा बी वाला, सबसे कम हाइड्रोकार्बन। ये एक फिक्स ऑर्डर है जो आपको याद करने को बोला था, उसी से ये क्वेश्चन हो जाएगा। बाकी सॉल्युबिलिटी के बारे में सीधी सी बात है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल होगी। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट क्या क्या होते हैं, नाम याद रख लो, बेंजीन होता है, ईथर होता है, अल्कोहल होता है और क्लोरोफॉर्म होता है। इनमें तो सॉल्युबल होगी होगी, और साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से पानी में भी सॉल्युबल होती हैं।
ठीक है, एल्डिहाइड और कीटोन्स। जैसे जैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग बढ़ेगी सॉल्युबिलिटी बढ़ती जाएगी, ब्रांचिंग बढ़ेगी तो सॉल्युबिलिटी कम होती जाएगी। इससे ज़्यादा अपने को कुछ याद रखना नहीं है। ये एक सॉल्ट एग्जाम्पल था, कोई बड़ी बात नहीं है। ये एल्डिहाइड है, ये अल्कोहल है, ईथर है और ये हाइड्रोकार्बन है। तो सबसे पहले कौन आएगा? अल्कोहल सबसे आगे आएगा, फिर एल्डिहाइड आएगा, फिर ईथर आएगा और सबसे पीछे हाइड्रोकार्बन आएगा। फिक्स एकदम पैटर्न था, उसी पैटर्न पे क्वेश्चन है। एग्जाम में आएगा तो यही आएगा। इसका आंसर बताना है तो सबसे पहले कौन आएगा? अल्कोहल आएगा, बी वाला, बी वाले को सबसे आगे। उसके बाद कीटोन आता है, कीटोन नहीं है तो एल्डिहाइड आएगा, एल्डिहाइड नहीं है, एल्डिहाइड के बाद कौन आता है? ईथर आता है, ईथर के बाद कौन आता है? हाइड्रोकार्बन। तो ये फिक्स ऑर्डर होता है इनका और इसी ऑर्डर पे क्वेश्चन बनता है। ठीक है, अब देखो, अब अमीन के बारे में बात करते हैं। अमीन में मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, अगर पहला पॉइंट तो वही लगाओगे, मॉलिकुलर वेट, मॉलिकुलर वेट ज़्यादा है तो वो उसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। फिर उसके बाद में अगर melting point boiling point equal है तो आप देखो वन डिग्री अमीन जो होता है ना, आपको पता है वन डिग्री अमीन को ऐसे लिखते हैं आर और एन एच टू, ये वन डिग्री है। टू डिग्री को कैसे लिखते हैं? टू डिग्री को लिखते हैं आर एन एच और आर। अब देखो ये टू डिग्री है। थ्री डिग्री अमीन को कैसे लिखते हैं? आर एन आर और आर, ये थ्री डिग्री है। अब आप खुद बताओ, अगर मॉलिकुलर वेट सेम आ गया तो देखो इसमें कितनी ब्रांचिंग है, इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं है, नहीं है, इसमें दो ब्रांचिंग आ गई, इसमें जीरो ब्रांचिंग, ठीक है, और इसमें कितनी? दो ब्रांचिंग, और इसमें कितनी? तीन ब्रांचिंग। ओके, मैं पूरा लिखता हूँ ब्रांचिंग, ठीक है, समझ में आ रही है तीन ब्रांचिंग कैसे? एक ब्रांच, इसमें दो ब्रांच, इसमें तीन ब्रांच। अब देखो अगर इनका मॉलिकुलर वेट सेम होगा, अगर मान लो सेम मॉलिकुलर वेट वाले एमीन दे रखे हैं आपको, तो उस कंडीशन में आप क्या बोलोगे? मैं यहाँ लिख देता हूँ molecular weight same, molecular weight same होगा तो जैसे जैसे ब्रांचिंग बढ़ेगी मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर ये होगा, होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। ठीक है, इस टेबल को एक बार आप कंपेयर करके इसका ऑर्डर निकाल दीजिएगा, बहुत आसान है, कोई दिक्कत होगी नहीं। उसके बाद में सॉल्युबल, ये देखो बोला ना प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी, कैसे समझ में आया? ये प्राइमरी सेकेंडरी और टर्सरी हुआ कि नहीं हुआ? One degree, two degree, three degree. क्यों? अगर मॉलिकुलर वेट सेम है तो ब्रांचिंग बढ़ेगी तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट क्या होंगे? डिक्रीज होते जाएंगे। आगे बात समझ में? बाकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे सॉल्युबिलिटी कंपेयर करेगी। तो ये सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ थी जो अपन ने पढ़ ली। मेन चैप्टर की बात कर रहे हैं, पूरा एक वीडियो में सिंपल पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। कोई चैप्टर पढ़ाने वाला नहीं हूँ मैं, बस इतना बताऊंगा कि कौन सी चीज़ कहाँ पढ़ी थी अपन ने, ठीक है। पहला वाला जो पोर्शन है इसमें से बस आपको याद क्या रखना है कि आपको पता है एमीन क्या क्या होती है। अब आप जब प्रोटीन पढ़ते हो तो प्रोटीन में एमाइड बॉन्ड पढ़ते हो, कैसे? R C O N H ऐसा बॉन्ड पढ़ते हो पेप्टाइड। तो यहाँ ये क्या है? एमाइड है, तो अमोनिया डेरिवेटिव है, नाइट्रोजन डेरिवेटिव है या नहीं है? तो विटामिन हो गए, प्रोटीन हो गए, इन सब में क्या होता है? हार्मोन हो गया, हार्मोन भी तो क्या होते हैं? यही होते हैं, एमीन के मतलब प्रोटीन के डेरिवेटिव होते हैं। आप हार्मोन को अब क्लासीफाई करते हो कि कौन से हार्मोन स्टेरॉयड हैं, कौन से हार्मोन प्रोटीन हैं। तो हार्मोन भी तो क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। विटामिन की स्ट्रक्चर भी प्रोटीन की जैसे ही होती है। तो प्रोटीन हो गया, हार्मोन हो गया, इन सब में, और पॉलीमर हो गया, सिंथेटिक पॉलीमर मतलब कि नायलॉन टू नायलॉन सिक्स क्या थे? पॉलीएमाइड थे, एमाइड मतलब एन एच टू, तो इनमें सब में एन एच टू ग्रुप होते हैं। ओके, बस ये बात याद रखनी थी, आसान सी थी। उसके बाद में अगला बोलता है, आपको पता है एड्रीनलिन हार्मोन होता है, होता है कि नहीं होता है? एड्रीनलिन का सिंथेटिक फॉर्म मार्केट में जो मिलता है उसे बोलते हैं एफिड्रिन। जब आप MBBS करोगे तो सेकेंड ईयर में आपका एक सब्जेक्ट होगा फार्मेकोलॉजी, उसमें आपको ड्रग्स पढ़ाई जाएगी। तब आप पढ़ोगे बीपी को रेगुलेट करने वाली ड्रग्स, ठीक है। तो वहाँ पे आ, आप ड्रग पढ़ोगे एफिड्रिन। एफिड्रिन क्या है? एक हार्मोन है जो केमिकली बनाया हुआ है, जो एड्रीनलिन का है। तो एड्रीनलिन क्या था? ये भी तो एक हार्मोन था जो कि प्रोटीन नेचर का था, एमिनो एसिड डेरिवेटिव था, था प्रोटीन नेचर का था। तो इसमें भी एन एच टू ग्रुप होगा। देखो प्रोटीन होगा मतलब एन एच टू ग्रुप होगा, तो एड्रीनलिन में एन एच टू ग्रुप होगा कि नहीं होगा? तो इफेड्रिन में भी एन एच टू ग्रुप होगा कि नहीं होगा? इफेड्रिन और एड्रीनलिन दोनों एक ही चीज़ है, सीधी सी बात है। एड्रीनलिन तो बनता है बॉडी में और इफेड्रिन बाहर बनाते हैं, बस इतनी सी बात है। और इसका काम क्या होता है आपको पता है? एड्रीनलिन और नॉन एड्रीनलिन ये तो ब्लड प्रेशर रेगुलेशन में काम आते ही आते हैं, तो ये वाला भी ब्लड प्रेशर के रेगुलेशन में काम आता है। उसके बाद एक नोवाकेन होता है, ये क्या होता है? ये ये भी नोवाकेन भी एक बाहर बनाया हुआ एक कंपाउंड है जो कि डेंटिस्ट्री में काम में आता है, एनेस्थेटिक में। आपको पता है दांत निकालते हैं तो दांतों को सुन्न करते हैं, ऐसे करेंगे कोई ऑपरेशन, कोई भी तरह की सर्जरी होती है या फिर टीथ ट्रांसप्लांट होते हैं तो उसमें क्या करते हैं, एनेस्थेटिक लगाते हैं। एनेस्थेटिक एनेस्थीसिया उसे बोलते हैं जो चीज़ों को एक तरह से सुन्न कर देता है, मतलब कि वहाँ से नर्व को, नर्व का जो सेंसेशन होता है उसको ख़त्म कर देता है कुछ टाइम के लिए। तो नोवोकेन क्या होता है कि डेंटिस्ट्री में जब दांत निकालते हैं तो एक मतलब कि जबड़े से किसी का दांत बोलते हैं ना, दांत सड़ जाते हैं, कैविटी हो जाती है, तो दांत को हटाते हैं, तो हटाते टाइम वहाँ पे नोवोकेन का इंजेक्शन देते हैं। क्यों? क्योंकि वो आ, एनेस्थेटिक होता है, सुन्न कर देता है। ओके, उसके बाद अपन अब जब आप पॉलीमर वाला चैप्टर पढ़ोगे तो वहाँ पढ़ोगे क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट, और वो काम आते हैं डिटर्जेंट की तरह। डिटर्जेंट को अपन बोलते हैं सर्फेक्टेंट। ओके, ये लाइन भी आपको याद रहनी चाहिए। ओके, उसके अलावा आपको पता और कुछ याद नहीं रखना इसमें। उसके बाद है एमीन, आपको पता प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी होते हैं। अभी आप जस्ट पिछले वीडियो में भी अपन ने देखा था, आर एन एच टू प्राइमरी होता है, आर एन एस सेकेंडरी होता है, ये टर्सरी होता है। उसके बाद में स्ट्रक्चर की बात करोगे तो बहुत आसान है इसकी स्ट्रक्चर में। इसमें आपको पता है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ते हो अगर आप, हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री है, एस पी थ्री है तो बॉन्ड एंगल कितना होगा, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट, यानी कि एक सौ नौ पॉइंट पाँच डिग्री। बट इसमें थोड़ा सा कम होता है। कम क्यों होता है, क्योंकि लॉन पेयर है ऊपर में, लॉन पेयर की वजह से बॉन्ड एंगल कम हो जाता है, तो यहाँ बॉन्ड एंगल होता है एक सौ आठ डिग्री। ओके, उसके बाद में क्लासिफिकेशन है, तो ये आपको इतना एन सी ई आर टी पढ़ना नहीं है। प्राइमरी आप आसानी से देख लोगे, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। ओके, उसके बाद नॉमेनक्लेचर आता है, तो इसको मैं बिल्कुल नहीं पढ़ाने वाला हूँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें अपन ने आई यू पी ए सी चैप्टर जब पढ़ा था वहाँ पढ़ ली थी, ये सब कुछ पढ़ लिए थे। उसके बाद में ये चीज़ अपन जब रिडक्शन पढ़े थे कल परसों, उसमें पढ़ लिए थे, और ये वाली S N one S N two जब अपन पढ़े थे तो वहाँ अपन पढ़ चुके हैं। ओके, वह क्वेश्चन ये फिर से क्या हो गया है, ये फिर से रिडक्शन में आ गया, तो रिडक्शन में पढ़ चुके हैं, ये भी रिडक्शन में पढ़ चुके हैं। तो अब अपने को पढ़नी है ये वाली रिएक्शन गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। ये रिएक्शन अपन ने नहीं पढ़ी थी, अब अपन इसको यहाँ पढ़ेंगे। तो इसमें यहाँ पर एक लेंगे, रिएक्शन का नाम ही यही है, थैलेमाइड लेना है, तो ले लिया थैलेमाइड, माइड मतलब एमाइड, थैलेमाइड ले लिया। इस रिएक्शन को बोलते हैं करीना वाली रिएक्शन। तो क्या बोलते हैं, करीना वाली रिएक्शन, करीना। ओके, पहले लेंगे के ओ एच, फिर लेंगे आर एक्स, फिर लेंगे एन ए ओ एच। अब देखो यहाँ पर के ओ एच लेंगे तो देखो पहली बात तो करीना वाली रिएक्शन आपको समझ में आई। ओके, उसके बाद में ये क्या है, ये एमाइड है। अपन ने जी ओ सी फर्स्ट में पढ़ा था, एमाइड क्या होते हैं, बेस होते हैं। ये बहुत बुरे बेस होते हैं, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, याद करो जब अपन ने पढ़ा था कि बेस का ऑर्डर पढ़ा था जी ओ सी वन में, सबसे पहले एलिफेटिक एमीन, फिर एरोमेटिक एमीन, फिर एलिफेटिक एमाइड, फिर एरोमेटिक एमाइड। तो ये तो एरोमेटिक एमाइड है, तो ये सबसे बुरा बेस है, बुरा बेस है तो ये हल्का फुल्का एसिड की तरह बिहेव करेगा, करेगा। और ये क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, बेस है। तो यहाँ पर क्या होगा, एसिड और बेस की रिएक्शन होगी, और एसिड और बेस की रिएक्शन में क्या होता है, पानी बाहर निकलता है और सॉल्ट बन जाता है। तो यहाँ से H और यहाँ से OH हट करके पानी बाहर निकल जाएगा और ये बन जाएगा N K, बन गया सॉल्ट। एसिड और बेस की रिएक्शन हुई, सॉल्ट बन गया।
अब ये क्या है, एल्किल हैलाइड है। एल्किल हैलाइड के ऊपर में अपन ने क्या रिएक्शन पढ़ी थी, S N one S N two. इसमें क्या होता है, एक्स हटेगा और एक्स की जगह न्यूक्लियोफाइल होगा। न्यूक्लियोफाइल मतलब ये नेगेटिव वाला पोर्शन पूरा, तो पोटेशियम यहाँ से हट जाएगा और नेगेटिव वाला पोर्शन जो भी होगा पूरा का पूरा ये रिंग, ये एक्स हटेगा और एक्स की जगह ये लग जाएगी। देखो एक्स की जगह ये लग गई, इस साइड से एक्स हटा, राइट साइड से एक्स हटा, लेफ्ट साइड से ये रिंग लग गई। ये पूरी रिंग क्या थी, न्यूक्लियोफाइल थी, तो लग गई। उसके बाद में ये लगा, ठीक है, ये लग गया। उसके बाद फिर से आप क्या करवा रहे हो, एन के साथ में रिएक्शन करवा रहे हो, तो ये फिर से एन के साथ रिएक्शन करवाते ये बन जाएगा आपके पास में प्राइमरी एमीन। तो ये रिएक्शन मैंने आपको समझाई। उसके बाद में इस यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एलिफेटिक एमीन ही बनती है, एरोमेटिक नहीं बनती है। अगर आपको एरोमेटिक बनानी है तो ये एल्किल हैलाइड है ना, इसको एरोमेटिक लेना पड़ेगा। और इसको अगर एरोमेटिक ले लिया, अपन ने पढ़ लिया था S N one S N two में कि एरोमेटिक वाले जो एस होते हैं हाइड्रोकार्बन्स, वो S N one S N two reaction show नहीं करेंगे। तो यहाँ पे रिएक्शन जो हुई थी वो क्या थी, S N one S N two reaction थी, और S N one S N two reaction show करते नहीं है, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एलिफेटिक बनेंगे, एरोमेटिक नहीं बनेंगे। ठीक है, ये लाइन आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये एक बार थ्योरी पढ़ लेना। रिएक्शन मैंने आपको समझा दी, करीना वाली रिएक्शन है। पहली रिएक्शन एसिड बेस की रिएक्शन हुई, उसके बाद में जो सॉल्ट बना था, सॉल्ट का न्यूक्लियोफाइल वाला पोर्शन लेना है, एल्किल हैलाइड के ऊपर अटैक करवा देना, उसके बाद में प्राइमरी अमीन बना देना है, वो भी एलिफेटिक बनेगा, एरोमेटिक नहीं बनेगा। इसका नाम है Gabriel phthalimide synthesis. Next reaction है हॉफमान ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। डिग्रेडेशन का मतलब होता है कम होना, पहली बात तो। तो यहाँ जितने कार्बन होंगे उससे यहाँ पे एक कार्बन, एक कार्बन कम होगा। डिग्रेडेशन का मतलब क्या हो गया, कार्बन का नंबर कम हो जाएगा। ओके, बाकी आप रिएक्शन आसानी से याद रख सकते हो। हाफमॉन ब्रोमामाइड मतलब कि ब्रोमीन होगा और साथ में क्या होगा, एमाइड होगा। तो आपने एमाइड लिया, ब्रोमीन लिया और क्या ले लिया, बेस ले लिया, तो आपके पास में बन गया एमीन। ओके, बहुत आसान सी क्वेश्चन था और इसको ऐसे कैसे याद रखना है और एग्जाम में भी ऐसे के ऐसे ही आता है। ओके, ठीक है, ये क्वेश्चन है, बहुत आसान सा है। इसको एक बार आप S N one S N two वाला ही है, कुछ नहीं करना है। इसमें क्या किया, यहाँ दो कार्बन थे और यहाँ आंसर में कितने कार्बन लेके आने हैं, तीन कार्बन लेके आने। हालांकि क्या कर सकते थे, अगर आपको ये भी तो होता है, देखिए C S three C S two C L, और अगर मैं इसकी रिएक्शन एन एस थ्री से करवाता तो डायरेक्ट क्या होता, C S three C S two और एन एस टू डायरेक्ट लग जाता। लेकिन यहाँ आंसर में दो कार्बन है और अपने को कितने लेके आने हैं, तीन कार्बन लेके आने हैं, तो एक कार्बन बढ़ाना पड़ेगा। तो पहले कार्बन बढ़ाने के लिए क्या करो, इसके ऊपर मैं इसकी रिएक्शन एन ए सी एन के साथ करवा दो, तो क्या होगा, साइनाइड बन जाएगा। फिर साइनाइड बनेगा तो इसमें तीन कार्बन आ गए। अब आपको पता है साइनाइड के रिडक्शन से क्या बन जाता है, एमीन बन जाता है, तो तीन कार्बन हो जाएंगे। तो जब भी आपको एल्किल हैलाइड से ज़्यादा कार्बन वाला एमाइड बनाना है तो आप क्या करोगे, पहले उस एल्किल हैलाइड को साइनाइड में कन्वर्ट करोगे। ओके, उसी कंसेप्ट पे ये क्वेश्चन है।
ठीक है, क्या करोगे, साइनाइड में कन्वर्ट करोगे। ठीक है, बहुत आसान सी बात है। उसके बाद फिजिकल प्रॉपर्टीज जस्ट अभी अपन पढ़ के आए थे ऊपर कल पिछले वाले वीडियो में, और ये GOC 1 में अपन कवर कर चुके सारा कुछ, इसका एसिड बे-, एसिडिक बेसिक ये सब कुछ। ठीक है, ये सारी, ये सारी रिएक्शंस। उसके बाद में चलिए इसकी एक रिएक्शन होती है कार्बिल एमाइन रिएक्शन, ये अपन पढ़ेंगे अच्छे से। कार्ब, ये इसको बोलते हैं आइसोसाइनाइड टेस्ट। ये 2021 या 22 में एग्जाम आया हुआ है और पहले भी बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। आइसोसाइनाइड टेस्ट जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी एमीन देते हैं। कौन देता है? प्राइमरी एमीन ही देते हैं। Used as test for primary amine. तो अगर आपको सेकेंडरी और टर्सरी एमीन में से अलग करना है तो इस टेस्ट को आप काम में ले सकते हो। C S C L three K S के साथ में टेस्ट कराओगे तो आइसोसाइनाइड बनेगा और ये बहुत बुरी स्मेल करता है और उसी स्मेल से अपन पता लगा लेते हैं कि आइसोसाइनाइड बना है और जो एमीन था वो प्राइमरी था। अगर यहाँ पे सेकेंड डिग्री या टर्सरी एमीन होगा तो एग्जाम वो टेस्ट नहीं देगा। क्वेश्चन कैसे आता है? क्वेश्चन सिंपल सा आता है, वहाँ पे आपको एग्जाम बोल देगा कि इसमें से कौन सा कार्बिल एमाइन टेस्ट देगा, चार स्ट्रक्चर बना के दे देगा। तो आप में वो जो ऑप्शन होंगे ना उसमें से आपको पहचानना होगा कि कौन सा प्राइमरी एमीन है, बस इतना सा बात है। ठीक है, नाइट्रस एसिड के साथ में टेस्ट आपको पता है, आपने देखा होगा ना कि जो प्रोटीन वगैरह होते हैं ना, आपने कोई फूड वगैरह पढ़े हुए हैं उसमें प्रोटीन में एनर्जी होती है कि इतने, इतनी एनर्जी है इसमें, इतना कैलोरी है। तो जो प्रोटीन का जो एस्टिमेशन करते हैं ना, प्रोटीन में क्या होता है, एन एच टू ग्रुप होता है कि नहीं होता है? तो प्रोटीन वगैरह जो होते हैं उसका जो एस्टिमेशन करते हैं उसे बोलते हैं क्वांटिटेटिव इवोल्यूशन। मतलब कि क्वांटिटेटिव मतलब कितना है, तो वो सब पता करने के लिए अपन क्या करते हैं, एच एन ओ टू के साथ में nitrous acid, H N O two को बोलते हैं नाइट्रस एसिड। जो भी एमाइड होगा या एमीन होगा उसके अपन एच एन ओ टू के साथ में रिएक्शन करवाएँगे तो जो अपना प्रोडक्ट बनेगा उस वो पहली बात उस प्रोडक्ट का नाम याद रखना, अल्कोहल बनेगा। क्वेश्चन आता है एग्जाम में। दूसरा, यहाँ पर साथ में लिबरेट होती है N two gas, nitrogen gas. इस नाइट्रोजन गैस को अपन कर लेंगे कंडक्ट, मतलब कलेक्ट कर लेंगे। कलेक्ट करने के बाद में भाई अपन मोल कंसेप्ट लगा देंगे कि एक मोल नाइट्रोजन गैस इवॉल्व हो रही है, मतलब कि एक मोल एन एच टू ग्रुप था। बस इसीलिए इसी हिसाब से अपन इसका एमिनो एसिड और प्रोटीन का एस्टिमेशन करते हैं। तो यहाँ पे क्या क्या क्वेश्चन बनेगा, पहला क्वेश्चन तो यही बन जाएगा थ्योरेटिकल, एमिनो एसिड का एस्टिमेशन के लिए कौन सा टेस्ट होता है, तो आप ये बोल दोगे कि भाई नाइट्रस एसिड के साथ में टेस्ट होता है। अब दूसरी ये रिएक्शन ऐसे कैसे याद होनी चाहिए आपको, ओके ठीक है।
चलिए उसके बाद में, उसके बाद में अगला आता है हिंसबर्ग टेस्ट। हिंसबर्ग टेस्ट के बारे में अपने को डिटेल में पढ़ना है। हिंसबर्ग टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जेईई मेंस का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है और नीट वीट में भी एक बार आया हुआ, एक दो तीन बार आया हुआ है। चलिए पहले तो इसको मिटा देते हैं, जो भी पहले मैंने कभी आपसे एम सी क्यूज़ करवाए थे तब उसमें ये कंसेप्ट आपको सिखाया था। देखिए मैं सारे चैप्टर हो चुके, ये लास्ट चैप्टर था जिसमें से बहुत सारी चीज़ें आउट ऑफ एन सी ई आर टी, मतलब जो अपने जीओसी में बाकी बची हुई थी, इसीलिए मैं करवा रहा हूँ। बाकी ऐसा नहीं कि सारे चैप्टर ऐसे पढ़वाऊँगा, मैंने हर चैप्टर का, हर चैप्टर का आपको पता ना, जब भी जीओसी पढ़ाई थी तो वहाँ से एन सी ई आर टी बीच बीच में पढ़ाई थी पूरी, तो एन सी ई आर टी आपको कंप्लीट पढ़ा चुका हूँ मैं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो, ठीक है। पीडीएफ आपको पूरा दे दूँगा। अब देखो यहाँ पे होगा क्या होगा, एक होगी वन डिग्री एमीन, एक होगी टू डिग्री एमीन, एक होगी थ्री डिग्री एमीन हिंसबर्ग टेस्ट में, ठीक है। तो वन डिग्री जो एमीन होगी क्या होगी, ये वन डिग्री एमीन है, है कि नहीं है, क्या है, आर एन एच टू, इसके पास दो हाइड्रोजन है, इसको बोलते हैं बेंजिल सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ से एच और यहाँ से सी एल हटेगा और ये प्रोडक्ट बन जाएगा। अभी जो प्रोडक्ट बना है वो कितने डिग्री एमाइड है, क्या बना है, एक तरह से सल्फोन एमाइड बना है, एमाइड ही बना है ना, एस मतलब कार्बन डबल बॉन्ड ओ और एन, इसको एमाइड ही बोलते हैं, एमाइड बना है। सल्फर है तो सल्फो एमाइड बन गया, और कोई बड़ी बात नहीं है, सल्फो एमाइड बन गया, सल्फो एमाइड बना आपके पास में। एस सी एल आपने रिमूव किया, वन डिग्री होगा, और इसका जो नाम होगा ना उसके नाम में एन आएगा, याद रखना। जो प्रोडक्ट मतलब कि नाम जो होगा ना वो एन से स्टार्ट होगा, एन डॉट डॉट डॉट, ठीक है। तो मतलब कि प्राइमरी एमीन जो होगी वो हिंसबर्ग रिएजेंट के साथ में रिएक्शन करेगी, रिएक्शन करने के बाद में जो प्रोडक्ट देगी उसका प्रोडक्ट का नाम एन से स्टार्ट होगा, और इसमें देखो हाइड्रोजन अवेलेबल है, बिल्कुल अवेलेबल है, तो ये एसिडिक होगा और बेस में सॉलेबल होगा, सॉलेबल इन एल्कलाई। तो प्राइमरी एमीन के बारे में आपको इतना ही याद रखना था कि जो प्रोडक्ट बनाएगा उसका नाम एन से स्टार्ट होगा और जो प्रोडक्ट है वो एल्कली में सॉलेबल है। जब सेकेंड डिग्री एमीन लोगे तो अब आप क्या करोगे, यहाँ एच और सी एल हट जाएगा, बिल्कुल प्रोडक्ट बन जाएगा। ये कि, ये भी एमाइड है, कितने डिग्री है, वन टू थ्री, तीन ब्रांच है, मतलब कि थ्री डिग्री एमाइड है। तो थ्री डिग्री एमाइड के लिखने के लिए एन कॉमा एन काम में लेंगे, तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसका नाम क्या होगा, प्रोडक्ट का नाम भी आपको याद रखना होगा, एन कॉमा एन, उसका नाम N comma N, N dash dash था, इसका होगा N comma N dash dash. और ये क्या होगा, अब इसके पास कोई हाइड्रोजन है नहीं तो ये सॉलेबल नहीं होगा, नॉट सॉलेबल, ओके, ये किसके लिए लिखना था? सेकेंड डिग्री अमीन के लिए लिखना था। ओके, और जो टर्सरी अमीन होगा वो रिएक्शन ही नहीं करेगा, नो रिएक्शन। ये इतना आपको जो मैंने लिखाया है वो याद रखना पड़ेगा। ओके, और आजकल अपन, अ, इस हिंसबर्ग रिएजेंट का वो वाला यूज़ ना लेकर के ये एक ज़्यादा रिएक्टिव फॉर्म यूज़ करते हैं जिसका नाम होता है पैराटोलुइन सल्फोनिल क्लोराइड। सेम टू सेम होगा, पैरा पोजीशन पे एक टोलुइन मतलब सी एच थ्री ग्रुप लगा होगा बस। बाकी ई एस आर अपन पढ़ चुके हैं पूरा डिटेल में पढ़ चुके हैं, ये सारा ई एस आर ही था, बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। डायजोनियम सॉल्ट भी पढ़ चुके हैं, डायजोनियम सॉल्ट कोई बड़ी बात नहीं थी। और ये कपलिंग रिएक्शन आप यहाँ देख सकते हो, कपलिंग रिएक्शन बहुत आसान होती है। डिटो इसको याद रख देना। देखो इसके नाम में ओ आ रहा है तो ये बनेगा ऑरेंज। ओके, इसके रिएक्शन में एन आ रहा है तो नाइट्रोजन वाले आपको पता है, नाइट्रोजन वाले कंपाउंड जितने भी होते हैं नाइट्रो वाइट्रो वो सब येलो कलर के होते हैं। बस ये चैप्टर खत्म हो गया है। और अपन अब अपन बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अपनी यहाँ ख़त्म होती है, बायोमोलिक्यूल, पॉलीमर्स, वो सब आपको एक बार रीडिंग लगानी है, बाकी उसके क्वेश्चंस भी अपन करेंगे और पूरी केमिस्ट्री के क्वेश्चंस अपन करने वाले हैं। मेरे चैनल पे, अ, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री लास्ट ईयर ही कंप्लीट थी, पहले से कंप्लीट थी अवेलेबल, और इस बार मैंने ऑर्गेनिक भी कंप्लीट कर ली है। और रही बात फिजिकल की, तो फिजिकल ट्वेल्थ वाली फिजिकल मैंने फॉर्मूले लिखा करके सारे क्वेश्चन करवा रखे थे। इलेवंथ के भी बहुत आधी फिजिकल करवा रखी थी, दो तीन चैप्टर जो बाकी हैं उनके फॉर्मूले करवा दूंगा। और एमसीक्यू आपको पता है मैं दस हज़ार एम सी क्यूज़ करवाने वाला हूँ केमिस्ट्री के, तो उसमें फिजिकल के भी होंगे, ऑर्गेनिक के भी होंगे, इनऑर्गेनिक के भी होंगे। तो अब आप एक बार हैंडआउट्स टेलीग्राम चैनल पे जाइए, डाउनलोड कीजिए, उसको एक बार तसल्ली से बैठ करके रिवाइज़ कीजिए और फिर रेडी हो जाइए दस हज़ार एम सी क्यूज़ के लिए।